नमस्कार, मैं CA Umesh Sharma आज डिस्कस करूंगा आपके साथ एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक, वो है show cause notices issued by service tax department in the month of December 2020। ये एक Shock Causing Notices के जैसा काम कर रहा है कई टैक्स पेयर्स के केस में। तो चलो दोस्तों देखते हैं फटाफट क्या है ये इशू, क्या है मैटर, क्यों ये Show Cause Notices इशू हो रही है, उसका टैक्स पेयर ने कैसे जवाब देना चाहिए। तो we will start our question and answers. तो आखिरी क्वेश्चन तक देखते रहिए ये एक वीडियो जो आपको देगा ये जो service tax के नोटिसेस आए हैं उसके ऊपर क्या करना चाहिए। तो सबसे पहला सवाल है कि ये जो Show Cause Notices इशू हो रहे हैं उसके पीछे क्या कारण है। तो कोरोना के चलते, पेंडेमिक के चलते कई डेडलाइंस आए हैं टैक्सेस के, पर हमको नोटिसेस भी फेस करनी पड़ रही है, Show Cause Notices, और इसके कारण अलग-अलग है। Service tax के रिटर्न्स, इनकम टैक्स के रिटर्न्स, वैट के रिटर्न्स, उसके फाइनेंशियल ईयर 14-15, 15-16 और आगे 16-17, 17-18 तक के कोई नोटिसेस आएंगे, उसके अंदर कुछ टर्नओवर के डिफरेंसेस है, उसके नोटिसेस इशू करे गए हैं कि ये डिफरेंसेस के ऊपर टैक्स भरिए। ऐसा देखने को मिलता है कि करोड़ों रुपए के नोटिसेस इशू हुए हैं और इसका कैसे इवैल्यूएशन हुआ है, इसमें लॉ कैसे फुलफिल होगा नहीं होगा, ये सारे बहुत सारे प्रश्न हमारे सामने आ जा रहे हैं। अब दूसरा सवाल कि क्या ग्राउंड लिया गया है ये नोटिसेस के अंदर। कुछ बहुत सारे नोटिसेस ऐसे भी इशू हुए हैं जहां पर इनकम टैक्स और service tax का डिफरेंस बताया गया है, कहीं पे वैट रिटर्न और service tax के रिसिप्ट्स के अंदर डिफरेंसेस है और उसके ऊपर स्ट्रेट वे service tax लगाया गया है। और ये अमाउंट नोटिसेस के अंदर कहा गया है कि आप पे करिए। कई नोटिसेस तो ऐसी भी आई है कि जो डॉक्टर्स को इशू हुई है कि आप service tax पे करिए, हालांकि ये डॉक्टर्स को service tax लागू नहीं होता है हेल्थ सर्विसेज के ऊपर। कई जॉब वर्क के ऊपर भी डिफरेंसेस आया है, एग्जम्प्ट है वो service tax में और इनकम टैक्स में वो रिटर्न बताया गया है रिसिप्ट में, तो वो भी यहाँ पर नोटिसेस में इशू हुए हैं। तो ड्यू डिलिजेंस किया गया है क्या नहीं नोटिसेस इशू करने के पहले, या अफरा तफरी में 31 दिसंबर 2020 के पहले ये नोटिसेस इशू हो गई है डिपार्टमेंट के तरफ से। अब टैक्स पेयर को ये जवाब देना पड़ रहा है, बड़ा ही दिक्कत वाला समय है। फिर दूसरा एक सवाल आ जाता है कि क्या दिक्कतें हो रही है टैक्स पेयर्स को। कई टैक्स पेयर्स को यहाँ पर पुरानी इंफॉर्मेशन मांगी गई है, डॉक्यूमेंट्स मांगे गए हैं और ये पिछले पाँच साल के तक के पीछे तक रिकॉर्ड अब लाना है, जीएसटी आ गया है। अब ये देखा जाना चाहिए कि service tax department या GST department जो अब है वो पाँच साल पीछे की इंफॉर्मेशन मांग सकती है क्या। तो ऐसा पता चलता है कि fraud, collusion, wilful statement, suppression of fact है तो पीछे पांच साल तक वो जा सकते हैं। पर अब ये नोटिसेस भेज दी गई है, उसका रिप्लाई यहाँ पर डिपार्टमेंट्स को देना पड़ेगा हमको, टैक्स पेयर्स को। Principles of natural justice, reasonable opportunity of being heard, ये सारे केसेस में फॉलो होना चाहिए। अब ये फॉलो होते हैं क्या नहीं होते हैं, ये केस टू केस देखना पड़ेगा। फिर आते हैं अगला सवाल कि टैक्स पेयर के पास में क्या रेमेडी है इन Show Cause Notices के अगेंस्ट। तो यहां पर SCN आने के बाद असेसी को रिप्लाई फाइल करना पड़ेगा कि ये एक्सटेंडेड पीरियड जो है सेक्शन 73(1 जो service tax का है, फाइनेंस एक्ट का, वो क्यों नहीं इवोक करना चाहिए, यानी पीछे पांच साल का हम क्यों नहीं इंफॉर्मेशन मांग के आपको टैक्स लगा सकते हैं, क्यों नहीं service tax लगाना चाहिए, क्यों नहीं इंटरेस्ट की रिकवरी करनी चाहिए, पेनल्टी 77, 78 और लेट फीस अगर रिटर्न फाइल नहीं किया है तो सेक्शन 70 में क्यों नहीं लगाना चाहिए, ऐसा 30 दिन के अंदर जवाब देना पड़ेगा, ऐसा नोटिस के अंदर लिखा गया है। फिर क्या होगा नेक्स्ट, टैक्स पेयर्स को रीजनेबल अपॉर्चुनिटी दी जाएगी, पर्सनल हियरिंग होगी, फिर वो जो भी रिकंसिलेशंस है, जो भी रिप्रेजेंटेशंस है, नोटिस के अंदर जो मांगा गया है वो एडजुडिकेटिंग अथॉरिटी उसको चेक करेगी, फिर बाद में टैक्स पेबल आता है तो ऑर्डर बनाई जाएगी। अब Show Cause Notices इश्यू हो गए हैं तो ये डिमांड कंफर्म होती है नहीं होती है, ये हमको चेक करना पड़ेगा। पर कई बार ऐसा हो जाता है कि SCN इश्यू हो गई तो डिमांड तो वो कंफर्म कर ही लेते हैं, पर इतने बल्क में नोटिसेस इश्यू हुई है तो टैक्स अथॉरिटीज को भी सोचना पड़ेगा ऑर्डर बनाने के पहले कि डिमांड को हमको ड्रॉप करना है या कंफर्म करना है, पेनल्टी और इंटरेस्ट लगाना है क्या नहीं लगाना है। अकॉर्डिंगली टैक्स इंटरेस्ट पेनल्टी बाद में अगर कंफर्म होती है तो पे करना पड़ेगा within the given time frame, और अगर ऑर्डर आई जाती है तो बाद में अपील के भी आपको चांस मिलेगा। और कई केसेस के अंदर बहुत से टैक्स पेयर तो रिट पिटीशन हाई कोर्ट्स में भी जाने का सोच रहे हैं, क्योंकि करोड़ों रुपए के डिमांड्स उनके ऊपर रेस कर दी गई है। फिर अब हमको ये देखना बहुत जरूरी है कि क्या है इंपॉर्टेंट पॉइंट्स और क्या है इंपॉर्टेंट जजमेंट्स जो ये Show Cause Notice को डील करते वक्त हमने ध्यान में रखने चाहिए। तो चलो देखते हैं क्या है इंपॉर्टेंट जजमेंट्स या पॉइंट्स। पहला, notice cannot be issued under section 73, demand of service tax and interest is not sustainable, यानी 73 सेक्शंस के सारा कंप्लायंस होना चाहिए। उसके जो पैरामीटर्स दिए हैं कि कब हम 5 साल पीछे जा सकते हैं, सप्रेशन ऑफ फैक्ट है, फ्रॉड है, विलफुल मिसस्टेटमेंट्स है, ये प्रूव होना चाहिए, नहीं तो ये सस्टेन नहीं होगी SCN। डायमंड केबल्स का जजमेंट है सेस्टैट का, वो आप देख सकते हो। फिर बाद में drafting mistake in amendment section 73 2A है, यहां पर ये दिया गया है कि who may conclude that there was no fraud suppression etc। तो ये appellate authority, tribunal, court तक मैटर जा सकते हैं। What happens if the adjudicating authority itself come to the conclusion that there was no fraud, suspension or etc। अगर कुछ केसेस में, जैसे डॉक्टर्स के केस में service tax की नोटिस आ गई है, वहां पे तो लाइबिलिटी आएगी नहीं, तो फिर यहीं पर कंक्लूड हो जाना चाहिए एडजुडिकेशन अथॉरिटी के, वहीं पे SCN क्लोज कर देनी चाहिए। पर कई केसेस के अंदर adjudicating authority may confirm the demand और उसको आगे फिर लेके जाना पड़ेगा। तो एडजुडिकेटिंग अथॉरिटी को ही असेस करना पड़ेगा कि there is no fraud, there is no suppression, there is no wilful misstatement. और तीसरा पॉइंट है कि assessee has a bonafide belief, तो ये 30 महीने के पीछे नहीं जा सकेंगे SCN के अंदर। Secretary town hall committee, Mysore city corporation, Singh brothers, Toyota Kirloskar motors, ऐसे कई जजमेंट्स है जो हमको यहाँ पर फेवर में मिलते हैं टैक्स पेयर के। फिर दूसरा एक इंपॉर्टेंट है कि बोनाफाइड डाउट अगर है चार्जेबिलिटी ऑफ service tax के ऊपर, तो ये एक्सटेंडेड पीरियड नहीं अवेलेबल होगा। और मालाफाइड इंटेंशन अगर नहीं है तो ये सस्टेन नहीं होगा। Indian Institute of Chemical Technology के जजमेंट का यूज यहाँ पर हो सकता है। फिर आते हैं कि अगर डिपार्टमेंट ये डिमांड रेस कर रहा है अलग-अलग कैटेगरी के अंदर, डिपार्टमेंट को खुद को ही ये पता नहीं है कि ये कहाँ पर टैक्स करना है, तो ये केओस और कंफ्यूजन होगा। और यहाँ पर वो अलाइज नहीं कर सकते कि असेसी ने यहाँ पर कुछ गलत किया है, यहाँ पर intended to evade the tax है, तो इस केस में ये लिमिटेशंस के नोटिसेस इवोक नहीं हो सकती, डिमांड सेट असाइड हो जाएगी। नेक्सस कंप्यूटर्स का जजमेंट है, क्योंकि अफरा तफरी में नोटिसेस इशू हुई है, तो ऐसा भी हो सकता है कि कहीं पे गलत SCN भी इशू हो चुके होंगे। फिर बाद में अगर डिपार्टमेंट को खुद को ही डाउट है service tax के लायबिलिटी के ऊपर, क्योंकि जैसे जॉब वर्क के सर्विसेस है वो एग्जाम थी पर उसको भी SCN दे दिया है, डॉक्टर्स को भी SCN दे दिया है, तो ये गुजरात स्टेट सीड्स का सर्टिफिकेशन एजेंसी का जजमेंट है, तो ये एक्सटेंडेड पीरियड पीछे जाके ये SCN सस्टेन नहीं होगी।
फिर बाद में सप्रेशन ऑफ फैक्ट अगर नहीं है तो पीछे नहीं जा पाएंगे। तो ये MP power and power management institution का भी जजमेंट है, विशाल ट्रेडर्स का है, सफायर सिक्योरिटी का है, ये जजमेंट्स आपको रेफर करने को मिल सकते हैं। Extended period is not evocable when earlier tribunal judgments were in the favour of the assessee. तो ये एक बहुत इंपॉर्टेंट है कि आपके फेवर में कोई जजमेंट होगा तो उसके वजह से आप इसका बेनिफिट ले सकते हो। और आखिरी में if there can be no suppression and if assessee was ignorant, तो यहां पर प्रूव करना होगा डिपार्टमेंट को कि there was a intention to evade the duty. Mere failure to pay duty can not be the reason to evoke the extended time period of 5 years. फिर इवेड का मतलब है कि defeating provisions of the law to pay the duty, ये थोड़ा स्ट्रिक्ट हो जाता है। इंटेंट वर्ड को भी यूज किया गया है, तो यहाँ डेलिबरेटली अवॉइडेंस ऑफ टैक्स या ड्यूटीज इन लॉ है, ये प्रूव करना पड़ेगा डिपार्टमेंट को, तभी ये SCN सस्टेन होगी। तो अब टैक्स पेयर ने इसमें से आखिरी अपना सवाल है कि क्या सीखना चाहिए। तो यहाँ पर ये अनजस्ट एक्शंस कभी-कभी हो सकती है डिपार्टमेंट की, कुछ-कुछ टैक्स पेयर्स के ऊपर, कुछ-कुछ टैक्स पेयर में सही में service tax भरना आया होगा पर नहीं भरा होगा, तो ये केस टू केस अपने को देखना पड़ेगा। और टैक्स पेयर्स को ये कई बार डिलेमा हो रहा है कि अब हमने क्या सप्रेशन किया है, क्या हमने इंटेंट टू इवेड टैक्स किया है, क्या फेल टू पे हुआ है या फेल टू असेस हुआ है, ये सब टैक्स पेयर्स को देखना पड़ेगा। और ये नोटिसेस बल्क में भेजी गई है, कई बार उसका जवाब भी दे दिया है, तो ये सेटिस्फैक्शन ऑफ पर्पस नहीं हो रहा है। टैक्स पेयर्स और कई टैक्स ऑर्गेनाइजेशन ने ऑलरेडी फाइनेंस मिनिस्टर मैडम को ये लिखा हुआ है कि ये बल्क में नोटिसेस भेजना, ये चेक करो कि टैक्स पेयर्स को इससे तकलीफ ना हो। तो आखिर में यही हम मानेंगे कि जेन्युइन टैक्स पेयर को इससे हरासमेंट ना हो, क्योंकि ईज ऑफ डूइंग बिजनेस के तरफ हम जा रहे हैं, जीएसटी अब आ रहा है और पीछे service tax के अब मुद्दे निकल रहे हैं, तो कई टैक्स पेयर्स को ये Shock Causing Notices हो रही है instead of Show Cause Notice. तो दोस्तों ये था हमारा आज का SCN of Service Tax के ऊपर का Karneeti. तो देखते रहिए Karneeti का यूट्यूब चैनल जीएसटी के अपडेट्स के लिए। Thanks for watching. ये एक छोटा सा अटेम्प्ट था आपके गाइडेंस के लिए। आपके सजेशंस आप इस ईमेल पे भेज सकते हो, सीए हो तो व्हाट्सएप ग्रुप मेरा ये ज्वाइन कर सकते हो for legal updates. Thank you.